hey what's going on guys कैसे आप सभी लोग welcome back to the video and guys आज हम लोग खेल रहे हैं GTA 5 के अंदर runners vs. snipers और guys हम लोग यहाँ पर है sniper वाली team में लेकिन अफसोथ यहाँ पर sniper नहीं अपने आपको pistol दी गई है यह क्या system मजा के भाई उपर से क्या मेरे को भी उपर जाना है guys यहाँ पर सीडिया दी गई है यार I think मेरे को shoot करना है chop को बट लगता है अपने को पहले उपर चहर जाना चाहिए उसके उपर चहर के जो situation उसका मुआइना लेंगे वो देखो chop भाग रहा है chop को अपने को उपर नहीं पहुंचने देन अब ही बहुत सारे लेवल्स है अभे फ्लेयर मार के क्या कर रहा है और भाई उस फ्लेयर का काम पड़ेगा तुमको आगे जाके उसको बचा के रखो दोस्त ऐसे बरबाद करो कि इंपोर्टेंट चीजों को तो बाद में जाके बहुत पच्टावा होगा तुमको और राइ लेट्स गो इसको शूट करते है ओ और जटका लगा ओके गोली भी मारी है मैंने बहुत जबरदस्त वाली इसको लेकिन फिर से बच चलो ऊपर चलते हैं कितना ऊपर ले जाएंगे यह मेरे को बाइद वे और यह कहां गे एकदम जेनरेटर वाले रूम में घुज गया है व इसने को रिवॉल्वर चलाएं चाहिए बस इस रिवॉल्वर का जो रिकॉइल है वह बहुत जादा है दोस्तों इस वजह से आप लोग देख सकते हो एक बार गोली चलाने के बाद यहां पर गन का जो किक बैक है वह इतना जादा है कि एकदम 90 डिग्री ऊपर उचल जाती ह गन और कहां जाड़ियों में घुश के भाग रहा है भाई इसको तो ठोकना पड़ेगा गाइस के हेल्थ भी कम है एंड सट एक्स लगा सीधा है चाहर्ट और राइट ऑल्राइट गाइस टाइम फोर राउंड नबर टू अफ रॉनर्स वर्सेश स्नाइपर इस बार दोस्त इस पर अच्छी है कि आप यह शूट नहीं कर रहा हूं पहले उपर जा रहा हूं इसलिए दोस्तों हमारी उपर गोलियों की बॉचार नहीं अभी तक ने तो बता रहा हूं चौप तो भाई अभी तक तीन-चार मैगजीन खाली कर देता हो देखो कैसे उपर भाग रहा है इससे पहले कि वो थर्ड फ्लोर पे पहुंचा अपने को फॉर्थ फ्लोर पे पहुंचना पड़ेगा ओ भाई यह रास्त में बेंच कौन लगा के गया है यार ऐसे कौन पार्क वाली चीज़े यहां लगा देता है भाई खुले में नहीं चाहिए बेरको ओ नहीं वह रहा ह पिछले राउंड में बहुत हसे हो तुम लोग मेरे पेचानता हूं मैं इसलिए हम लोग आ चुके है राउंड नमर थ्री में अपना इस जो बैजज़ती हुई है ना पिछले राउंड में उसका बदला लेने के लिए अब तुम बोलो के बदला कैसे लोगे फ्रॉस्टी है तो हम लोग को इस राउंड को जीतना पड़ेगा लेकिन अफसोस यार यह भाई कैसे उपर भाग रहा है यह तो एकदम फूल फ्लेश की स्पीड से निकलते जा रहा है आरे भाई यार रुख जाओ यार इतना आगे कहा जा रहे हो भाई मेरा मरा मरा ओ बजग गया मारो इसको मारो पैस की आख मर मर अरे यार हेड भी नहीं लग रहा है इसको तो भाई बहुत गोली बार दे आपने आर उपर से मैं उपर से गिर भी गया यार मैं साथ अच्छा नहीं हो रहा है और खाने पीने कहा लग गया रुक और प्लीज इसका खोपड़ी उड़ा दूगा यहाँ पर आल राइट जाओ तुम उपर जाओ देखो मेरी गोली को डॉज कर लोगे तो मैं कुछ भी नहीं करूँगा लेकिन लगता नहीं है दोस्त जिस तरह से तुम उपर भाग रहे हो तुम हमें डॉज कर पाओगे आल राइट प्लीज एक भी गोली एक तो लग जा अब बाहर आजा दोस्त इतनी देर से पिस्तॉल लेके खड़ा हूँ यार ये बंदा भाई अजब टाइप का आदमी चलो तब तक रिलोड कर लेते हैं गाईज अब तो बाहर निकल जाए अब क्या पूरा दुनिया जहान का सारा खाने एक ही बार में खाएगा क्या और रा अब बाहर ये बाहर भाई आजब लगा आपकी गोली नहीं लगई ये तरे को मरा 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 बहर भाग भाग अवे क्या कर रहे नूब ओ भाई ये देखो बीच रास्ते में खड़ा है गोली मार दू क्या फोथ भाई प्लीज एक सेकेंट खाना-खाने दो भाई मेरा हेल्थ तो भूत कब मर जाओगा मैं। Guys, देखो, मैं इधर उधर गोली मार रहा हूँ, अब गल्ती से इसको लग गया, तो मेरा प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है? Why, भापरे, जान आई, भाई, मारना मत मेरे को, ठीक है? ठीक है मैं तेरे को नी तेरे पैरों पे मारता हूँ तेरे पैरों पे मार ने से मर गया well never mind that guys ऐसे जाने तो नहीं दे सकता था इसको पछले round में पता नहीं क्या हुआ है दोस्तो round number 4 में आपका स्वागत है runners vs snipers में चौप तो भाई इसलिए बोलता हूँ बीच में यार खाना बीना बंद किया कर समझा खुले में खाते पीते रहता है मर गया ना नूब कही का चौप भाई तो बद बोलो बेरको आपने चान बूच का मारा है मैंने बोला तो छोड़ दो बेरको चोड़ना क्यों है भाई मेरे को ज़र ये बताना चोड़ना क्यों है मतलब क्या हम लोग यहाँ पर एक दूसरे पर दया करने के लिए खेल रहे है गाईस क्या चाहते हो तो मैं चीटिंग करूँ तुम्हारे लिए ओ भाई पहले ही गोली मार दियार इसने तो और भाई नहीं अब मैं भी आपके उपर दयार नहीं करूँगा बहुत हो क्या भाई आपने तो हलके में ले लिए आपून को और गाईस चौप की गोली आप बहुत पास से निकल रही है मैं सच बतारो आप लोग देख सकते हो पीछे से एक लाइन बनती है न स्मूक की वो चौप की गोली गुजरी रहती है वहां से जल्दी से थोड़ा साना आप एक काम करते है आर्मर है हमारे पास और यह देखो स् अरे यह तो ऊपर जा रहा है आप इतना ऊपर पहुंच गए मैं अभी नीचे ही खड़ा हो भाई एम लगाने में बहुत दिक्कत हो रहा है ब्रो अरे तो तुम एम लगाओ तब तक भाई मैं यहां पर आगे निकलता हूँ ओ शिट यहां पर तो इतने सारे जनरेटर है ब् पर जटका लगा तो सिधा नीचे जाओंगा औरे न pressures in rupees ज्यांने दोटा Cat और मरा ना इस दुबार मौका मिला है अपने कूछ तो मेरा पैर भरे नीचे पिसल गया लेकिन आपनों लोगो लेनट कर गये प्लैटफयंब 233 जा रहा तइसा ब्लास उचल रहा है तो नाई यार गया मैं यहाँ पर आपका फ्रोस्ट भाई जार स्वूंदर ने जाओगा याma प्लाटफॉर्म पे गिर के चप्टा हो जाओगो आप लोग को पहले ही बता दू इस राउंड को भाई मैं एकदम 10-15 सेकेंड में कम्प्लीट कर दूगा वाट भाई ये कैसे करोगे भाई तेरे को गोली मार दूगा भाई अब बस एक और मारना ये ले वाट भाई आपने तो पहले लेवल पर ही टपका दिया भाई और मैंने आप लोग को बोला था ना भाई आप लोग यार एकदम राउंड खतम कर देंगे पिछला वाला जल्दी जल्दी भाई तो याद रखना मेरे पास भी बंदूख है इसमार भाई भी आपको जारे नहीं दूगा ब्रो अरे पहले मार के तो दिखा लूब अरे यार मेरा बंदा तो खुदी से मर जाएगा वैसे मेरे को भी नहीं पता यार इतना जल्दी कैसे मर गया यह पिछले राउंड में मतलब मैंने हाँ ठीक है भाई बंदूखे चलाई थी तेजी से लेकिन इतना भी तेजी से नहीं चलाई थी कि यार इतनी तेजी से मर जाएगा यह बंदा मतलब गाई इसको चाड़ने भी नहीं दिया भाई पहले वाले प्लाटफॉर्म के उपड़ उसके पहले ही मारने माला पताओ यार कौन बंदा ऐसे ठोकता है भाई चड़ने भी नहीं दे रहा हूँ मैं इसको ओ भाई इसकी भी गोली लगी है मेरेको एक काम करूँ क्या थोड़ा सा हेल्थ रिप्लेनिश कर लेता हूँ काईज नहीं तो आगे जाएंगे तो पता चला भाई ठोक ठाक देगा यह फल्तू में मर जाओंगा मैं अल्राइट चलो ये ले लिया एक काम कर तो एक बॉड़ी आर्मर पहन लेता हूँ अभी तो हमारे पास काफी सारे बॉड़ी आर्मर है गाईज टोटल मैंने 10 खरीदे थे उसमें से अभी सिर्फ और सिर्फ तीन कंजियूम हुए है तो 7 बचे वे और ये राउंड आइधिंग 6-7 राउंड और चलेगा अगर बहुत भी चलेगा तो लेकिन उसके पहले ही मैं गेम ओवर कर दूँगा डोंट वरी और राइट चौप उपर जा रहा है अभी टाइम दोस्तो निकलने का लेट्स को इससे पहले कि उसकी जो रफ्तार वाली गोलिया मेरे को पकड़ सके मैं यहां पर अपनी रफ्तार बढ़ा के आगे निकल जात बट यह वाली जेनरेटर बहुत प्रॉबलम करती है गाईज मैं सच बतारू यह दोखो अबे क्या भाई इतना अच्छा खेलने के बावजूद मेरा बंदा मर गया यार आप बताओ कौन डूब है भाई मैंने तो मारा भिने खुदी मर गया आप अल्राइट गाईज टाइ गाईज अपने पास कोई और आप्शन नहीं है दोनों में से एक बंदे को मरना ही पड़ेगा वैसे टाई तो भी हो सकता है लेकिन टाई होने का बहुत कम चांसे है गाईज उपर से मेरी एक गोली अल्रेडी इसको लग चुकी है तो याप आइधिंक चॉप जो है भगवा लगेगा तो लगने दो उसके बाद आर राम से वहां पर उपर से साइट लेकि इस बंदे पर इतनी गोलिया भर्साओंगा इतनी गोलिया बर्साओंगा यह कंफ्यूज हो जाएगा लेफ्ट भागू या राइट ओ गाईज हम लोग थर्ड फ्लोर पर आ चुके है वीडिय अल्राइट अन्यूज आ नेक्स वीडियो श्टे फ्रॉस्टी